एक मई 2022 Happy Gardening में सबका स्वागत है। कल शाम सैटरडे को साइकिल निकालते टाइम, यहाँ पर साइकिल रहती है छोटे बेटे की, तो साइकिल निकालते टाइम उससे ये गमला टूट गया और फिर मुझे यहाँ से harvesting करनी पड़ी। वैसे तो ऑलमोस्ट इनमें से, इन टमाटर के पौधों में से हार्वेस्ट मैं कलेक्ट कर चुकी हूँ और ये ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाले ही हैं। आप देख सकते हैं कैसे ब्रांचेज इनकी ड्राइड हो चुकी हैं और एक को तो मैंने अपरूट भी कर दिया है। अब ये इतनी बुरी तरह से टूट गया था गमला कि मुझे इसको हार्वेस्ट करना ही पड़ा, क्योंकि टेम्परेचर हमारे एरिया का ऑलमोस्ट 43 क्रॉस कर चुका है एज़ पर न्यूज़पेपर। न्यूज़पेपर में जो वेदर की रिपोर्ट आ रही है उसमें 43.5 टेम्परेचर लिखा था कल का। तो कोई संभावना नहीं थी कि ये टमाटर का पौधा पूरी तरह से, जिसकी रूट्स एक्सपोज हो गई हैं, तो वो सर्वाइव करने के चांसेस नहीं थे। पानी भी रिटेन नहीं होना था इसमें, तो ये तो बिल्कुल ही नीचे तक पहुंच गया, टूट गया बिल्कुल ये गमला। कोशिश करूँगी इसको रीयूज़ करने का। इसी गमले के साथ एक और पॉट है, उसमें भी ऑलमोस्ट harvesting हो ही चुकी है इन टमाटर के पौधों से। इनको भी मैं आज अपरूट कर दूंगी। छोटे छोटे दो टमाटर लगे हैं ग्रीन कलर के, एक को मैं हार्वेस्ट कर लूँगी, पर ये दो जो छोटे हैं वो तो बिल्कुल भी बढ़ नहीं रहे हैं, इसलिए इन पौधों को भी मैं आज अपरूट कर दूँगी। यहाँ तक था सैटरडे का वीडियो और ये है आज की harvesting, आज संडे मॉर्निंग की harvesting. सुबह सुबह थोड़ा वेदर ठीक होता है, सूरज भी थोड़ा मध्यम होता है और सहन करने लायक होता है, तो इसलिए सुबह सुबह ही मैंने harvesting कर ली आज। और टमाटर जो है उनका बेस्ट हार्वेस्ट का जो टाइम है वो भी मॉर्निंग ही होती है, तो मॉर्निंग के टाइम में अगर हार्वेस्ट किए जाएं तो वो ज़्यादा लंबे समय तक फ्रेश रहते हैं। और टमाटरों को फ्रेश रखने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि इनको विद सेपल्स हम हार्वेस्ट करें। आप देखेंगे जो इनके सिर के ऊपर ताज बना हुआ है छोटा सा, मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि इसके सहित, इसके साथ ही मैं इन टमाटरों को हार्वेस्ट करूँ, ताकि ये लंबे समय तक हमारी किचन में बने रहें। और बहुत सारे जब टमाटर आ जाते हैं, आपने देखा है पिछले दिनों में कि मैं हर हफ्ते केजीज़ के हिसाब से टमाटर हार्वेस्ट कर रही हूँ। तो ऐसे टाइम में और भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि हमें पता होना चाहिए कि टमाटर को हम किस तरह से हार्वेस्ट करें और स्टोर किस तरह से करें। तो विद अगर हम कैलिक्स या सेपल्स जिसको बोलते हैं, जो बड को प्रोटेक्ट करती है, फ्लावर बड जो होती है टमाटर की, बड स्टेज में ये फ्लावर को प्रोटेक्ट करती है। तो अभी इसके साथ ही हम हार्वेस्ट करेंगे तो it would be better for us as well as for tomatoes. तो टमाटोज़ ज़्यादा लंबे समय तक हमारे किचन में बने रहेंगे, फ्रेश बने रहेंगे। वैसे जो ऑर्गेनिकली जो भी हम वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं वो नेचुरली अपने आप ही ज़्यादा लंबे समय तक फ्रेश बनी रहती हैं। आप अपने आप नोटिस करिएगा जब कभी आप अपने घर की वेजिटेबल्स जिसमें आपने केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं डाली, कोई केमिकल स्प्रे नहीं किया। यहाँ पर बैंगन का फ्लावर दिखा दूँ पहले आपको, इस बैंगन में पहला फ्लावर आया है। तो जो इस तरह से ऑर्गेनिकली ग्रो की हुई वेजिटेबल्स होती हैं वो अपने आप ही लंबे समय तक बनी रहेंगी। अच्छा, चूँकि टमाटर बहुत ज़्यादा मैं हार्वेस्ट कर रही हूँ तो दोबारा से टमाटर की बात करती हूँ। सपोज़ करें आप इसकी सेपल्स के साथ इसको हार्वेस्ट करना भूल गए हैं या ये ओवर राइप हो गए हैं तो ये सेपल्स के साथ आएंगे भी नहीं। तो उसको सेपल्स के साथ या जिसको कैलिक्स बोल रही हूँ मैं, उसके साथ हार्वेस्ट करने के लिए आपको बिल्कुल राइप टमाटो से पहले वाली स्टेज पे उसको हार्वेस्ट करना पड़ेगा। तो अगर आप बिल्कुल राइप टमाटो को हार्वेस्ट कर रहे हैं तो कैलिक्स तो साथ में आएगा नहीं, उससे पहले ही हाथ में टमाटो टूट के आ जाएगा। तो उस कंडीशन में आप टमाटर को उल्टा करके स्टोर करिए, जहाँ पे कैलिक्स है, जो हरा भाग है वो रिमूव होगा, तो उस तरह से उसको रख के फिर स्टोर करिए, तब भी वो लंबे समय तक चलेगा। और यहाँ पर भिंडी के बहुत छोटे-छोटे पौधे हैं और कुछ रेड ग्रीन सी भिंडी इसमें लग रही है। और इसके पीछे है चुकंदर, जिसमें चुकंदर तो बन नहीं रहा है तो उसके लीव्स ही हार्वेस्ट करते हैं हम आज। आ, ये हो गए चुकंदर के लीव्स। और इधर एक कॉर्नर में नई चुलाई के प्लांट्स लगे हैं तो वो भी हम हार्वेस्ट कर लेते हैं। थोड़े थोड़े ग्रीन्स तो गाहे बगाहे छोटे से Terracegarden से हमें मिलते रहते हैं। और इधर है लहसुन लगा हुआ जो बिल्कुल ही बारीक बारीक है और थोड़ा प्याज भी है, तो वो भी हम हार्वेस्ट कर लेंगे। इस ग्रो बैग में काफ़ी सारे प्लांट्स लगे हैं, एक टमाटर का पौधा भी है। ये अलग ही टाइप है टमाटर की, ये ज़्यादा लंबी बेल की तरह नहीं फैला है। और यहाँ पे कई सारे यहाँ लहसुन भी लगे हैं और प्याज भी हैं। ये गार्लिक चाइव्स का प्लांट है, बड़े वाला बंच। और इसकी साइड में इधर एक गार्लिक है, पर ये बहुत सख्त ज़मीन होने की वजह से इनका बल्ब अच्छे से नहीं बना। तो प्याज और लहसुन अगर लगाना हो तो उसके लिए तो बहुत ही अच्छी ज़मीन चाहिए होती है, बहुत ही पोरस। इधर भी है ये गार्लिक, पर इसकी स्टेम तो ब्रेक हो गई, इसको बाद में मैं अपरूट करूँगी। और इधर वाले ग्रो बैग में बड़ी अच्छी ग्रीनरी है अभी तक, लहसुन भी ठीक है। ये लेट्यूस के जो प्लांट्स हैं उसमें भी बड़े अच्छे ग्रीन लीव्स हैं।
ये मैंने अपरूट कर लिया वो वाला लहसुन। और इधर प्याज भी लगा है तो प्याज को भी हार्वेस्ट कर लेते हैं। तो जहाँ जहाँ मुझे वही लहसुन और प्याज में जो वही वाला इंडिकेशन है कि उनकी नेक जो है एक साइड को हो गई है, वो सब मैं हार्वेस्ट कर लूँगी आज। और जो ड्राइड हो चुके हैं लीव्स लहसुन के ऑलमोस्ट ड्राइड हैं, ये वाले हेल्दी लहसुन देखिए कितने अच्छे अच्छे लगे हुए हैं। तो यहाँ से इस ग्रो बैग में भी ज़्यादातर जो लहसुन के प्लांट हैं उनमें पत्ते सूख ही चुके हैं। तो आज मैं उनमें से ज़्यादातर को हार्वेस्ट कर लूँगी और कोशिश करूँगी कि यहीं पे रहने दूँ ताकि ड्यूरिंग डे टाइम इनके लीव्स में जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर है वो सूख जाए और फिर मैं इनको स्टोर कर पाऊँ। इस ग्रो बैग में फिर काफ़ी सारी जगह बच जाएगी और उसके बाद मैं यहाँ पर समर्स के कुछ सीड्स लगा दूँगी। कुछ मैं लगा चुकी हूँ ऑलरेडी। यहाँ पे मिर्च के प्लांट्स भी हैं, फ्रेंच बीन्स हैं, इवन लेट्यूस के प्लांट्स भी लगे हुए हैं सर्दियों से ही, लेट विंटर्स में जो लगाए थे मैंने, यहाँ लगे हुए हैं वह सब। तो अब दूसरी तरफ यहाँ पर मैंने ये चलाई के कुछ लीव्स और ब्रांचेस हार्वेस्ट किए हैं यहाँ से, और थोड़े से प्याज भी हैं जिनकी नेक एक साइड को हो गई हुई है, तो उसको भी मैं हार्वेस्ट कर लूँगी। प्याज और लहसुन लगाने में मुझे एक थोड़ा सा जो डिफरेंस लगा, प्याज बड़ी जल्दी हार्वेस्ट हो जाता है, बहुत ही जल्दी। यहाँ पे जो प्याज है वो मैंने सेवनटीन्थ फरवरी को लगाया था, तो वो आप देखिए कितनी जल्दी तैयार हो गया है। हम इस तरह से जो ग्रीन्स हैं इसके वो भी खा सकते हैं और अनियन भी यूज़ कर सकते हैं। पर लहसुन को मैंने अक्टूबर में लगाना शुरू किया था, तो वो अभी तक उसके लीव्स ड्राई नहीं हो रहे। तो हो सकता है मैं ही कहीं पे मिस्टेक कर रही हूँ, तो मुझे उसका टाइम पीरियड बहुत लॉन्ग लगा कि इतने लंबे अरसे तक हमें लहसुन के लिए वेट करना पड़ता है। पर पॉजिटिव पॉइंट ये है कि लहसुन फिर उतने ही लंबे अरसे तक चलेगा। उसको हम अगर मॉइस्चर कंटेंट उसका लो कर लें तो उसके बाद वो बहुत लंबे अरसे तक हमारी किचन में बना रहेगा। गार्लिक के लिए कम से कम हमें सिक्स मंथ्स की वेट ज़रूर करनी पड़ेगी। अब ये जो सारा हार्वेस्ट है ये था सेकंड फ्लोर का। अभी फर्स्ट फ्लोर पे भी बहुत सारे टमाटर लगे हुए हैं, तो फर्स्ट फ्लोर से भी हम harvesting कर लेते हैं। और ये पुराने पौधों में से छोटे-छोटे टमाटर आ रहे हैं, जैसे चेरी टमाटो होते हैं। तो इस तरह के टमाटर को भी हम फ्यूचर के लिए स्टोर कर सकते हैं। आजकल धूप बड़ी तेज़ है, आप धूप में रख दीजिए ऐसे टमाटर को। तो रेस्टोरेंट वगैरह में आप देखेंगे, आजकल रेसिपीज़ अगर आप देखते हैं टीवी पे या इंटरनेट पे तो वहाँ पे सन ड्राइड टमाटोज़ यूज़ होते हैं। तो धूप में सुखा लीजिए, आपके पास घर के सन ड्राइड टमाटोज़ आ जाएँगे और वेस्ट भी नहीं होगा, आपका हार्वेस्ट जो है वो वेस्ट भी नहीं होगा क्योंकि आपने बड़ी मेहनत से लगाया है। तो कोशिश करें आप खुद ही यूज़ करें। और ये देखिए जो पुराने पौधे हैं वो वीक हो गए हैं, वहाँ पे इस तरह से मिली बग्स भी लग रहे हैं। तो ये इतनी झटके के साथ टमाटर को तोड़ा, उसके बावजूद उसने टमाटर का पीछा नहीं छोड़ा। पुराने टमाटर के पौधों को साथ साथ ही इसलिए अपरूट करते रहें ताकि उन पर डिजीज़ के लिए घर ना बना रहे, डिजीज़ के लिए एक जगह ना रहे। इंसेक्ट पेस्ट उनको बहुत जल्दी अटैक करेंगे क्योंकि वो बहुत वीक हो चुके हैं। ऐसे प्लांट्स जो हैं वो बड़े वीक हो चुके हैं। तो एज़ अर्ली एज़ पॉसिबल आप उनको साथ साथ रिमूव भी करते जाएँ। जैसे जैसे उनकी harvesting होती जाए वैसे वैसे आप उनको रिमूव करते चले जाएँ। नहीं तो वो बहुत सारे डिजीज़ का, इंसेक्ट्स का, पेस्ट का घर बनेंगे और नुकसान करेंगे आपके बाकी प्लांट्स को। साथ साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करते चलूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आप वीडियोस देख रहे हैं, सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तब भी मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि काइंडली आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको वीडियो डलते ही नोटिफिकेशन मिल सके। इस तरह के वीडियोस मेरे चैनल पर आते ही रहते हैं। और यहाँ पर एक टमाटर का प्लांट तो बिल्कुल ही खस्ता हालात हैं इसके, इवन इसका जो टमाटो है वो भी श्रिंक हो गया है। और ये देखें इसकी रूट्स भी इतनी अच्छी तरह से उसकी ग्रिप नहीं है, ये ऐसे ही पुल आउट हो रहा है और स्टेम भी बिल्कुल डेड हो चुकी है। बहुत सारा ऑर्गेनिक हार्वेस्ट मैंने कलेक्ट किया है आज। और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करिए। पसंद आता है वीडियो कहीं पर भी, थोड़ा सा भी पसंद आता है तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर करें। कमेंट करके बताएँ, अच्छा लगेगा तो भी कमेंट करके बताइए, बुरा लगेगा तो भी कमेंट करके बताइए। शेयर्स, लाइक्स, कमेंट्स, सब्सक्रिप्शंस सभी कुछ इस चैनल पर बिल्कुल फ्री है। पिछले कुछ महीनों से मैंने टमाटर तो ख़रीदे ही नहीं है, टमाटरी स्थान बना हुआ है। मेरी जो छत के जो कोने हैं, जहाँ जहाँ मैंने टमाटर लगाए हैं वहाँ पे बम्पर harvesting हो रही टमाटर की। और थोड़ा सा यहाँ पर पुदीना लगा हुआ है पौधों के नीचे और बॉटल में भी ग्रो किया हुआ है। तो पुदीना भी अगर लगाना हो तो थोड़ा शेडी एरिया पे और जहाँ पे पानी मिलता हो उसको, वहाँ पे पुदीना भी आप ज़रूर ग्रो करें।
तो बहुत बहुत सारे टमाटर मैंने हार्वेस्ट किए आज। थोड़े थोड़े से ग्रीन्स भी हार्वेस्ट किए। और मैंने स्टोर करना भी आपको बताया कि आप किस तरह से प्रॉपर तरीके से हार्वेस्ट कर सकते हैं टमाटर को और स्टोर कर सकते हैं। कुछ लहसुन मैं जो अच्छे वाला वो छत पे ही छोड़ आई हूँ, कुछ प्याज किया है मैंने हार्वेस्ट, कुछ छोटे छोटे से गार्लिक हार्वेस्ट किए हैं। इनके बाय प्रोडक्ट, इनके लीव्स भी हमें मिले हैं, ग्रीन लीव्स। तो इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। खूब सारे प्लांट्स आप भी लगाएँ। Happy gardening to all of you.